What is that exactly?
What's up traders, welcome back to the channel. And मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो कि सोच रहे होंगे कि भैया मार्केट काफ़ी ज़्यादा गिर गया है, ऐसा क्यों? अब ये चीज़ तो मुझे भी लगता है अनएक्सपेक्टेड थी, ठीक है। बिटकॉइन डोमिनेंस का जब असर पूरे अल्ट कॉइन्स पे पड़ा तो एडीए वाले जितने भी बंदे थे, पहले एडीए की अपन कवर कर लेते, बिकॉज एडीए में कई लोगों ने इन्वेस्ट ज़्यादा किया हुआ है और इस समय काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है एडीए को लेकर। मैंने आपको पता है ना एक बाइंग कॉल दी थी इस ट्रेंड लाइन के अकॉर्डिंग, ठीक है। और यहाँ से आप देख सकते हो लगभग 10% तक का अभी इसमें डिक्रीमेंट आया है, ठीक है। अब ऐसा क्यों? देखो बिटकॉइन डोमिनेंस का ये सारा खेल है। बिटकॉइन जब भी अप एंड डाउन ज़्यादा होता है तब जितने भी अल्ट कॉइन्स है वो उसी तरीके से मूव करते हैं, ठीक है। अगर बिटकॉइन में हमें एक बड़ा मूव देखने को नहीं मिलता, अगर इसमें सडन डंप नहीं आता, तो ये जो ट्रेंड लाइन है इसी ट्रेंड लाइन से ये एक हेल्दी पुल बैक आपको दिखा देता, ठीक है। या फिर जैसा मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि अगर इस ट्रेंड लाइन पर भी आपको ये नहीं देखने को मिला ना, तो इस वाली ट्रेंड लाइन के आसपास भी आ जाए। एक बार मेरा लास्ट वीडियो आप जाके चेक कर लेना, मैंने कहा था या नहीं, ठीक है। मैंने आपको कहा था कि भाई इस ट्रेंड लाइन के अगर आसपास भी आ जाए तो भी आपको डरना नहीं है कि भैया और भी ज़्यादा डाउन हो गया, ठीक है। अब मेरे अकॉर्डिंग जो एडीए है इस समय काफ़ी ज़्यादा ओवरबोट हो गया है, ठीक है। ओवरबोट हो गया है तो प्राइस काफ़ी ज़्यादा हाई चली गई है। और मैंने जैसा आपको बताया था कि भाई तीन डॉलर के आसपास आकर जो भी अभी short term में आ रहे हैं या फिर इवेंट की वजह से एंट्री ले रहे हैं, तो उनको तीन साढ़े तीन डॉलर के आसपास आके अपना जो भी लॉन्ग पोजीशन है उसको क्लोज कर देना है, ठीक है। तो एडीए के लिए मैं अभी भी यही कहना चाहूँगा कि ये सिर्फ एक करेक्शन है और एडीए काफ़ी ज़्यादा ओवरबोट हो चुका था मार्केट में, अभी सेलर्स भी बढ़ रहे हैं और बिटकॉइन डोमिनेंस का भी ज़रूर से इस पर एक भारी इफेक्ट पड़ा है, ठीक है। तो अभी क्या हो सकता है, जैसे ही बिटकॉइन है, बिटकॉइन की थोड़ी सी हम बात कर लेते हैं, फिर जितने भी अल्ट कॉइन्स है उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि मैंने खुद ने भी बाय किया है, ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ आपको बोलता हूं, भाई मैं पहले ट्रेडर हूं देन क्रिएटर हूं, ठीक है। मैं भी ट्रेड करता हूं अच्छे खासे से, रात को 12-1 बजे तक ट्रेड लिए, तो ऐसी बात नहीं है। अभी आप देख सकते हो मैंने जैसा आपको बताया था पिछले 3-4 दिन से यही गाना गाता आ रहा हूं मैं कि 50,477 यानी कि 50,500 हम इसको बोल सकते हैं। ये लेवल जब तक ब्रेकआउट नहीं होगा तो मैं ये नहीं कहूंगा कि भाई बुल रन कंटिन्यू रहेगा। यहां से आपको एक डंप देखने को मिल सकता है और देख अभी आप देख सकते हो एग्जैक्ट यहां से इसको रिजेक्शन मिला, ये वाला जो सपोर्ट था ये भी ब्रेकडाउन हुआ। इसके बाद ये जो सपोर्ट है अभी इसके लिए एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और यहाँ पर प्राइस पूरी कोशिश कर रही है सस्टेन करने की, थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेशन हो जाए तो मजा आ जाएगा, वरना क्या होगा यहाँ से ब्रेकडाउन होने के बाद में प्राइस जो है हमें इसके एक इंपॉर्टेंट जोन, जिस जोन के बारे में हमने अपने लास्ट वीडियोस में कई बार डिस्कस करा हुआ है, प्रीवियस वीडियोस में कई बार डिस्कस करा है कि 46,700 से 47,000 का ये जो जोन था, ठीक है, जिसको बीटीसी ने कई बार ट्राई करी थी ब्रेकआउट करने की, यहाँ पर प्राइस आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो बस ये एक हेल्दी करेक्शन है और मैंने आपको हमेशा से यही कहा है, मैंने आपको जैसा समझा है कि मार्केट अगर अप ट्रेंड में होता है, अप ट्रेंड का एक उसूल होता है, अप ट्रेंड का एक रूल होता है कि भाई हायर हाई के साथ हायर लो, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हो, लेकिन ये जो हायर लो था वो इतना लो नहीं बना, ये था हायर लो लास्ट वाला, फिर यहाँ से थोड़ा सा डंप कर गया, तो ये अनएक्सपेक्टेड था, ठीक है। चीज़ें ज़रूरी नहीं है वही हो जो कि हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं, थोड़ा 19-20 चल जाता है इतना तो, तो आपको डरना बिल्कुल भी नहीं है। बीटीसी जो है एक हेल्दी करेक्शन लेगा और वापस से आपको पुल बैक करता हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। बस ये ज़रूर से ध्यान रखना, अगर ये जोन अगर टूट गया तो फिर बीटीसी वापस से बियरिश मोड में आ सकता है, तो इसका आपको ध्यान रखना है। लेकिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से जो भी अभी होल्ड करके बैठे हैं उनको तो टेंशन ही लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बिकॉज बीटीसी मुझे लगता है कि इस साल तक 100 के लोग बोल रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट 80 के तक तो ये पहुंच सकता है, ठीक है। और इसके अलावा अगर मैं आपको मेरे ऑफिशियल टेलीग्राम के लिए बताऊं, देखो मैंने लगभग 11 बजे पूरा एक इथेरियम बाय किया है। लोग समझते हैं कि भाई भैया जो हैं वो खुद बोलते हैं। इसके अलावा मैंने बीटीसी भी बाय किया है, कार्डानो भी, कार्डानो भी बाय किया है, लेकिन अब वो चीज़ें क्या थोड़ा यार आपको पता है इनकम टैक्स। <laughs> तो यहाँ पे मैंने एक स्क्रीनशॉट आपको शेयर करी है कि भाई इथेरियम में मैंने बाय कर लिया है, और ऐसा नहीं कि भैया आपने तो कुछ ज़्यादा ही डिप में बाय कर लिया, ऐसा नहीं है, ठीक है। जिस भी प्राइस पर मैंने आपको बताया था बाइंग कॉल वो ठीक ठाक थी और बिल्कुल भी आपको नर्वस नहीं होना है कि भैया मार्केट तो काफ़ी ज़्यादा और डाउन चला गया है। अभी आप देख सकते हो यहाँ से क्या एडीए जो है डाउन जाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। और अभी जो इसका एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट होगा वो 2.44 का होगा। अगर इसके पास प्राइस आती है तो यहाँ से एक हेल्दी पंप हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जरूर से ध्यान रखना, अगर आपने इस ट्रेड लाइन के अकॉर्डिंग ट्रेड लिया है, यानी कि अगर मैं आईएनआर के पेयर में बात करूँ तो लगभग दो सौ रुपये के तकरीबन, ठीक है। एक बार आप वजीरिक्स में जाके कन्वर्ट करके देख लेना एग्जैक्ट अभी क्या प्राइस चल रही है, ठीक है। तो एडीए जो है अभी सिर्फ एक करेक्शन लेना है, ओवरबोट था और बिटकॉइन डोमिनेंस का इस पर फर्क पड़ रहा है। इसके अलावा अगर हम डॉट की तरफ जाए, ठीक है, डॉट मैंने जैसा आपको बताया था एक डिसेंडिंग ट्रायंगल में चल रहा है और इसका डिसेंडिंग ट्रायंगल में क्या होता है, ब्रेकडाउन होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है। ज़्यादा क्या ब्रेकडाउन नहीं होता है। और यहाँ से आप देख सकते हो ये एक ब्रेकडाउन लिया, लेकिन ये जो सपोर्ट था, ठीक है, इस सपोर्ट पर मुझे नहीं लग रहा था कि प्राइस, ठीक है, प्राइस इसके नीचे जाएगी 26.52, लेकिन ये भी ब्रेकडाउन हुआ और प्राइस इसके नीचे काफ़ी चली गई थी। लगभग प्राइस जो है मैं आपको बताता हूँ, प्राइस जो है लगभग 24 यूएसडीटी तक चली गई थी, ठीक है। तो इतना नहीं जाना चाहिए था। अगर बिटकॉइन की प्राइस में हैवी डंप हमें देखने को नहीं मिलता तो डॉट जो है इस वाले सपोर्ट पर सपोर्ट लेकर एक अच्छा पुल बैक हमें दिखा सकता था, ठीक है, जिस तरीके से लास्ट बार इसने दिखाया था, यहाँ आप देख सकते हो ना, ये एक बार तो ये डिसेंडिंग ट्रायंगल बना, फिर अगेन लग तो मतलब इस ट्रेंड लाइन जो है इसका ब्रेकआउट होना था, लेकिन ब्रेकडाउन हो गया बिकॉज ये भी एक ट्रायंगल की जैसा अभी बन रहा है, ठीक है। तो डॉट के बारे में ये अपडेट हो गई। और डॉट के बारे में आपको चिंता लेने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज कई लोग ऐसे भी होंगे जो कि सोच रहे होंगे कि भैया अभी जो है वो काफ़ी ज़्यादा डॉट गिर गया है तो क्या करें। इसके अलावा एक न्यूज़ अपडेट और निकल के आई थी, जैसा आप देख सकते हो, Cardano charts bearish wedge और एडीए प्राइस और बाय ओवर हंड्रेड परसेंट इन क्यू थ्री, ठीक है। तो अभी मुझे लगता है कि ये ना ओवरबोट हो चुका है और ओवरबोट की वजह से भी ये डाउन चला गया है, लेकिन अभी भी वापस से एक पुल बैक ये ले सकता है। और लॉन्ग टर्म के हिसाब से तो मैं यही कहूँगा कि भाई एट टू टेन डॉलर तक के जाने के आसार है by the end of the year, ठीक है। मैटिक के बारे में कई लोग पूछ रहे हैं कि भैया मैटिक का क्या हो सकता है, तो देखो मैटिक ने अपना जो दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट था उसको ब्रेकडाउन कर दिया, एक तो 1.57 एक 1.50, ठीक है, ये भी ब्रेकडाउन हो चुका है। तो मैं सिर्फ आपसे यही कहना चाहूँगा कि अभी आपको जो डिप देखने को मिल रही है ना, ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप सभी के लिए। हो सकता है इसके थोड़े से नीचे वापस से आपको प्राइस देखने को मिल जाए। आपको क्या करना है, अगर देखो मेरे नज़र में क्या होता है, जिस तरीके से मैं ट्रेड लेता हूं, अगर आठ नौ परसेंट डाउन भी चला जाता है ना एंट्री लेने के बाद भी, तो भी कोई चिंता वाली बात नहीं होती, बिकॉज इतना चल जाता है, ठीक है। तो मैटिक के बारे में ये अपडेट हो गई। इसके अलावा डॉज के बारे में, डॉज एडीए, डॉज के बारे में चलो नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे डिटेल से। डॉज के रिलेटेड एक गुड न्यूज़ अपडेट निकल के आई है मार्केट में, उसके बारे में भी हम कवर करेंगे। और एक चीज़ ध्यान रखना, मैं आपको फिर से कह रहा हूँ, जैसे ही डॉज कॉइन की प्राइस चालीस रुपये के आसपास आपको देखने को मिलेगी, आई गारंटीड बहुत सारे ऐसे क्रिएटर्स जो कि अभी नेगेटिव बातें कर रहे हैं डॉज कॉइन के रिलेटेड, वो सभी के सभी पॉजिटिव हो जाएंगे। और अब तक कोई भी ऐसा नहीं है जो कि आपको डायरेक्टली ऐसा बोल दे कि भाई Dogecoin is a shit coin, ठीक है भाई 2013 से मार्केट में काफ़ी रिस्पेक्टफुल है मेरे अकॉर्डिंग। तो ये जरूरी है कि भाई दो डॉलर तीन डॉलर की मैं नहीं बोलता, लेकिन इतना पोटेंशियल है कि भाई ये एक डॉलर तक टच कर सकता है, ठीक है। अब कब करेगा, या तो या तो भैया इलॉन मस्क को पता है या फिर फ्यूचर को पता है कि डॉज कॉइन कब मूव करेगा। लेकिन ये है कि हो सकता है कि जैसे ही बिटकॉइन की प्राइस आपको सिक्सटी के के पास देखने को मिले, डॉज कॉइन में एक बड़ा मूवमेंट आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। एक्सआरपी के लिए मैं अभी यही कहूँगा कि एसईसी के साथ में अभी इनका जो लॉ सूट का वो चल रहा है, ठीक है, तो अभी सेटलमेंट नहीं हुआ है। और आपको पता है कोर्ट कचहरी जरूरी नहीं है कि इंडिया में ही लंबे लंबे कोर्ट कचहरी की चीज़ें चलती है, आउट ऑफ इंडिया भी काफ़ी ज़्यादा लंबा टाइम लग जाता है, ठीक है, केस वगैरह को सोल्व होने में। तो ये जो सेटलमेंट है अभी कितना टाइम लेगा इसका कोई मुझे आइडिया नहीं है। शायद हो सकता है कि ये पूरा साल ही ले ले, शायद ये हो सकता है कि 2022 का आ, मार्च तक हो जाए, तो इसका मुझे इतना आइडिया नहीं है। तो एक्सआरपी के लिए मैं इतना श्योर नहीं हूँ, ठीक है। हालांकि ये है कि भाई रिपल का एक्सआरपी है तो फंडामेंटली अच्छा है, मैं आपको इसके बारे में कुछ भी नेगेटिव नहीं कहना चाहूँगा। लेकिन ये जरूरी है कि short term के हिसाब से मैं बस इतना से कहना चाहूँगा कि एक्सआरपी फिलहाल मैं इसके बारे में नो कमेंट्स, ठीक है। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो वहाँ पे भी आपको डेफिनेटली चैनल को जाके ज्वाइन कर लेना है, टेलीग्राम चैनल को, ठीक है। इंस्टाग्राम पेज मैंने बना लिया है, जो भी लोग प्राउड करते हैं कि भाई proud to be a crypto holder, तो डेफिनेटली इंस्टाग्राम पेज मैंने बना लिया है। इंस्टाग्राम पेज को भी आपको जरूर से फॉलो करना चाहिए, वहां पर आपको मीम्स, crypto के रिलेटेड मोटिवेशनल कोट्स वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाएगी। इंस्टाग्राम पेज का लिंक भी मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। और प्लीज़ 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 हमेशा सतर्क रहना, स्कैमर से सावधान रहना। मैं कभी भी किसी भी तरीके से आपको किसी भी प्लेटफॉर्म पर, अगर मेरी वॉइस में भी आपसे कोई कांटेक्ट कर रहा है, किसी भी तरीके से आपको लग रहा है कि यही Samjha Do Bhaiya है, तो ये जरूर से ध्यान रखना, मैं कभी भी आपके crypto को डबल या ट्रिपल कराने की किसी भी तरीके से कोई स्कीम नहीं दूंगा और ना ही मैं आपसे आपके crypto को कभी मांगूंगा। तो ये जरूर से ध्यान रखना, मेरे नाम पर अगर कोई भी आपको आपके crypto ट्रांसफर करने की बोल रहा है तो समझ जाना वो स्कैमर से, स्कैमर्स के जाल से फंसना है, ठीक है। ये जरूर से ध्यान रखना। और ये आईसीओ, आईडीओ ये सभी चैनल्स के साथ अभी चल रहा है, ठीक है। जितने भी बड़े क्रिएटर्स से आप जिनको भी जानते हो वो सारे मेरे अच्छे दोस्त हैं, ठीक है। हम सभी ने कई बार इस चीज़ पर डिस्कशन करा हुआ है, लेकिन ये स्कैमर्स काफ़ी खोपड़ी वाले हैं, तो इनसे ज़रूर से आप सतर्क रहे, ठीक है। तो मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ, टिल then bye bye.